दोस्तों, आप सभी लोग इस बात को तो जानते ही होंगे कि सभी घरों में आजकल लौंग और इलायची का इस्तेमाल खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। धार्मिक शास्त्र के अनुसार इसका इस्तेमाल प्रसाद बनाने में भी किया जाता है और वास्तुशास्त्र में भी किया जाता है। ऐसे में अगर आप वास्तुशास्त्र में यकीन रखते हैं तो आज हम आपको एक उपाय बताने वाले हैं जो आपको इलायची से करना है। जी हाँ, इलायची से। तो चलिए जानते हैं उस उपाय के बारे में। इस उपाय के अनुसार सबसे पहले आपको एक हरी इलायची लेनी है। अब इसके बाद आपको अपने पूजा घर में बैठ जाना है और पूजा घर में बैठने के बाद आपको अपने दोनों हाथ जोड़ने हैं और यहाँ दिए गए मंत्र का जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है, ओम श्री श्रिये नमः। आपको इस मंत्र का जाप 108 बार यानी कि एक माला जाप करना है। इस बात का ध्यान रखें कि इस मंत्र का जाप करते समय कोई भी आपको परेशान न करे। जाप पूरा करने के बाद आपको इस इलायची को अपनी मुट्ठी में बंद करके घर के अंदर ही अंदर सात चक्कर लगाने होंगे। आप सभी को बता दें कि घर के सात चक्कर लगाने के बाद आपको फिर से अपने पूजा घर के सामने बैठ जाना है। अब इसके बाद आपको एक लाल रंग का कपड़ा लेना है और उस हरी इलायची को इस लाल रंग के कपड़े में लपेट ले और इसकी एक पोटली बना ले। इसके बाद इस पोटली को बांधने के लिए आपको लाल रंग के धागे का ही इस्तेमाल करना है। अब इस छोटी सी पोटली को घर में ऐसी जगह छुपा दे कि ये किसी की नज़र में ना आए। ध्यान रखें कि घर का कोई भी सदस्य इस पोटली को देख ना सके। इस उपाय को आप किसी भी समय और किसी भी दिन कर सकते हैं। ये आपको लाभ ही लाभ देगा। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें।